Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 13.2 से क्वेश्चन नंबर 7 करेंगे। A batch of bottles were packed in 25 boxes with 12 bottles in each box. एक बैच ऑफ बॉटल्स है, यानी बॉटल्स का बैच है जिसके अंदर फिक्स नंबर ऑफ बॉटल्स हैं, उनको पैक किया गया है। और पैक किस तरह से किया गया है कि एक बॉक्स के अंदर ना 12 बॉटल्स आती हैं, तो 25 बॉक्स लगे उन सारी बॉटल्स को पैक करने के लिए। यहाँ पे ये समझें कि 25 बॉक्स के अंदर जब उन सारी बॉटल्स को पैक किया गया ना, तो एक बॉक्स के अंदर 12 बोतलें आई हैं। If the same batch is packed using 20 bottles in each box, अगर उस सेम बैच को इस तरह से पैक किया जाए कि एक बॉक्स के अंदर 20 बॉटल्स आए, तो how many boxes would be filled, तो फिर कितने बॉक्स उसके चाहिए आपको उन बॉटल्स को फिल करने के लिए। अब यहाँ पे दो चीज़ें हैं, एक तो है नंबर ऑफ बॉक्सेस जिनके अंदर बॉटल्स को पैक करना है, जैसे कि एक पूरा ये बड़ा एक बॉक्स हो गया। दूसरी चीज़ है कि एक बॉक्स के अंदर बॉटल्स कितनी है। ये दो चीज़ें हैं जो आपको अपने बॉक्सेस में लिखनी है। तो पहले हम लिखते हैं नंबर ऑफ बॉक्सेस और दूसरे में हम लिखेंगे number of bottles in each box. अब क्वेश्चन में हमें जो गिवन है वो ये है कि अगर 25 बॉक्स हम यूज़ करते हैं उन सारी बोतलों को भरने के लिए, तो फिर एक बॉक्स के अंदर 12 बॉटल्स आएंगी। और क्वेश्चन में हमसे ये पूछा है कि if the same batch is packed using 20 bottles in each box, कि अगर 20 बोतल रखी जाए एक बॉक्स के अंदर तो फिर जो बॉक्स हैं वो आपको कितने चाहिए। तो हमें नंबर ऑफ बॉक्स यहाँ पे बताने हैं, इसी को हम लेट कर लेंगे। Let number of boxes is equal to X. अब यहाँ पे जो दो चीज़ें हैं ना, नंबर ऑफ बॉक्सेस और number of bottles in each box, इसके अंदर आपको पहले रिलेशन पहचानना होगा कि रिलेशन कौन सा लग रहा है। थोड़ा सा लॉजिकली सोचिए। देखिए, अगर 25 बॉक्स के अंदर किसी चीज़ को भरा जा रहा है तो एक बॉक्स के अंदर 12 चीज़ें आ रही हैं। अगर एक बॉक्स के अंदर 20 चीज़ों को भरा जाएगा, यानी कि ज़्यादा भर देंगे हम, तो फिर बॉक्स यहाँ पे कम चाहिए होंगे हमें। इसे एक और सिंपल एग्जांपल से मैं आपको बताता हूँ। मान लीजिए आपके पास 10 केजी स्वीट्स हैं। इन 10 केजी स्वीट्स को आपको एक एक किलो के पैकेट्स बनाने हैं, तो कितने पैकेट चाहिए? 10 पैकेट्स। लेकिन अगर इसी 10 केजी स्वीट को आपको दो-दो किलो के पैकेट्स बनाने हैं तो फिर कितने पैकेट्स चाहिए? फिर आपको 5 पैकेट्स चाहिए। तो यहाँ हो क्या रहा है कि जब आप मिठाई बढ़ा रहे हैं, यानी एक डब्बे के अंदर जो सामान है वो आप बढ़ा रहे हैं, तो फिर आपको जो पैकेट्स हैं ना, यानी कि नंबर ऑफ बॉक्सेस हैं, वो आपके कम हो रहे हैं। सेम वही यहाँ पे हो रहा है कि जब आप एक बॉक्स के अंदर 12 की जगह 20 बोतल भर देंगे तो फिर आपको बॉक्स कम चाहिए। तो उल्टा हो रहा है यहाँ पे, यहाँ पे जो आपके बॉक्सेस हैं और बॉटल्स हैं इनके बीच में रिलेशन उल्टा है। जब नंबर ऑफ बॉटल्स को आप बढ़ाएंगे ना, यहाँ मैं ये बॉटल लिख रहा हूँ, जब आप नंबर ऑफ बॉटल्स को बढ़ाएंगे तो आपके जो नंबर ऑफ बॉक्सेस हैं ये कम आएंगे, तो उल्टा हो रहा है, तो ये इनवर्स रिलेशन है। तो पहले तो हम यही लिखेंगे कि यहाँ पर जो है here number of boxes and number of bottles in each box are in inverse proportion, यानी एक के बढ़ाने से दूसरा कम आएगा। जब इनवर्स प्रोपोर्शन होता है तो इन दोनों का प्रोडक्ट, ये जो मेरे यहाँ पे लिखे हैं 25 12, इनका प्रोडक्ट बराबर होगा x into twenty के। तो therefore 25 multiply 12 is equal to x multiply 20। बस यहाँ से इस इक्वेशन को सॉल्व करते ही आपकी x की वैल्यू आ जाएगी, वही आपका आंसर होगा। तो x निकालने के लिए लेफ्ट साइड में 25 into twelve as it is रहेगा, यहाँ पे x के पास 20 मल्टीप्लाई में है, ये इधर आएगा तो ये डिवाइड में आ जाएगा, तो x की वैल्यू अब आ जाएगी, इन्हें काट लेते हैं, 5 से कट के 4 आ गया, 5 से कट के ये 5 आ गया, ये 4 12 आपस में कट रहे हैं, 4 वन ज़ार फोर थ्री ज़ार, ऊपर बचा 5 थ्री ज़ार फिफ्टीन, तो 15 इसका आपका आंसर है। तो जब एक बॉक्स के अंदर 20 बोतलें भरी जाएंगी ना, तो फिर आपको सिर्फ 15 बॉक्स ही चाहिए, तो यही आपका आंसर है। Therefore answer is 15 boxes. Question खत्म। तो इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।